भगवान श्री कृष्ण की कहानी भारतीय पौराणिक कथाओं में अत्यंत रोचक और प्रेरणादायक है। उनका जन्म कारागार में हुआ था, जहां उनके माता पिता वासुदेव और देवकी को कंस द्वारा बंदी बनाया गया था। कंस को एक भविष्यवाणी मिली थी कि उसकी बहन के आठवें पुत्र द्वारा उसका वध होगा। इसी डर से उसने देवकी के सभी बच्चों को मार डाला। जब श्री कृष्ण का जन्म हुआ तो वासुदेव ने उन्हें गोकुल में नंद बाबा के घर छोड़ दिया। वहां उन्होंने यशोदा और नंद के पुत्र के रूप में अपना बचपन बिताया। कृष्ण का बचपन कई चमत्कारों से भरा हुआ था। वे बंसी बजाते हुए गोकुलवासियों का मन मोह लेते थे और उनकी शरारतें, जैसे मक्खन चुराना और काले नाग कालियाग के साथ युद्ध करना, प्रसिद्ध हैं। कृष्ण ने अंततः कंस का वध किया और धर्म की स्थापना की। वे अर्जुन के सारथी बने और गीता का उपदेश देकर जीवन के मार्ग को दिखाया। भगवान श्री कृष्ण का जीवन हमें सिखाता है कि सत्य और धर्म की रक्षा के लिए सदैव खड़ा रहना चाहिए। उनके गुण और लीला आज भी भक्तों के दिलों में जीवित हैं।